तो यह देख सकते हो जबरदस्त दिखाई दे रहे हैं बहुत अच्छा लग रहे हैं तो हलो दोस्तों नमस्कार जय जोहर जय चतिसगाट तो आज मैं आया हूँ ब्लाजपूर एपी स्ट्रीट के पास में जो बहुत सुंदर पार्क है यह आपको देखने को मिलेगा सनीचरी रप्टापूल के पास में तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं आपको दिखाते हैं यहां का नजारा तो यहां पर देख सकते हो यह हैपी स्ट्रीट करके लिखा हुआ है यह मेल रोड के सामने में आप देख सकते हो हैपी स्ट्रीट करके लिखा है यह जश्ट यह बगल वाला यह रोड है रास्ता है जो इधर से आप गांधी चौंक भी जा सकते हो और जो राज पूल जो बन रहा है ना जो पानी देम करने के लिए वो जस्ट इसके बगल में है तो चले वो आपको दिखाता हूं बने रहना ब्लॉग में तो यहां से देख सकते हो आपको दिखा रहा हूं यह सुंदर बहुत सुंदर चीत्र बना हुआ है और यह थोड़ा सा और कु देख सकते हो यह जो दिख रहा है वो इधर टहलने के लिए बनाए हुए है देख सकते हो और जो बगल में दिख रहा है वो चौल है दुकान बना हुआ है अभी खुला नहीं है तो यहां पर कुछ प्रोग्राम होगेरा होने वाला है यह सब लगा हुआ है देख सकते हो यह हपी इस्ट्री का नजारा देख सकते हो कैसे डाइब का है तो चलिए और आगे दिखाते हैं यह जो दुकाना भी दिख रहा है वो पूरा खुला नहीं है और इसी के जैस्ट अपोजिट में यह भी एक घूमने के लिए जगा है और आप यहां से अंदर जा सकते हो तो यहां के आप लोग ऐसी बैठ सकते हो अराम कर सक्के हो बहुत अच्छा जगा है आप देख सकते हो भी यह देख सकते हो साम का नजारा कैसा है महल बहुत ज़्याददा क्रॉड भीढ यहां पर देख सकते हो तो अभी ये पेंट पौधा लगा हुआ है चोटा-चोटा दीख रहा है देख सकते हो तो ये हपी स्ट्रीट का ये सबसे देखने लायक जगा ब्लासफूर का आओ यहाँ पर देख सकते हो कितना सुन्दर द्रेश्य बच्चे खेल रहे हैं तो ये सबसे बहतरीन जगा है ब्लासफूर सनिचरी रप्टब पूल के पास में देख सकते हो बच्चों के लिए बहुत सुन्दरा कर्शन यहां पर आई लग यू ब्लासफूर करके लिखा हुआ है वो भी देख सकते हो जबरदस्त है यहां पर सेलफी इस्टिक वगड़ा में अपना इस्टाग्राम में बनाते रहते हैं तो यहां का नजारा देख सकते हो जबरदस्त है क्राउड है पुरा तो आई लब यू भी लासफूर करके लिखा हुआ है देख सकते हो और यहां का क्राउड भी देख सकते हो बहुत ज़्यादा है भीड है और बच्चे लोग बहुत अच्छा से खेल रहे हैं चलिए आपको दुसरा वाला जो पॉनी का जो निकलते हैं उसको दिखाते हैं तो देख सकते हो यह वाला फोहारा गजब का है इतना हाइटेट है देख सकते हो तो यह पानी जो है वो कलरोलर बदलता रहता है देखों आगे वाले में दिखाते हैं आपको यह देख सकते हो बच्चे का कैसे फोटो ले रहा है तो यह ब्लास्पुर में जबदस्त जगा है आप भी आओ और देखो यह वाला फौरा कम है इसमें कम दिखाई दे रहे है कलर जो है वो और इसका हाइट देखो हाइट पानी का बहुत दूर से है कम से कम में लग भग यह 15 फीट उपर जा रहा है और इसीच की बगल में जश्ट देखो तो यह कैसे कलर बदल रहा है देख सकते हो फौरा जो बना हुआ है पाथ से आपको दिखाते है तो देख सकते हो जबरदस्त पानी चल रहा है उपर से देख सकते हो जश्ट इसीच की अब वोजीट में एक और बना हुआ है फौरा देख सकते हो यह भी यह अच्छा लग रहा है पास से दिखाता हूँ आपको तो यह देख सकते हो जबरदस्त दिखाई दे रहे हैं बहुत अच्छा लग रहे हैं तो बहुत सुंदर जगह है आप देख सकते हो है पे श्टिक आके यहां और साम कसामय का नजारा जो है वो बहुत अच्छा रहता है तो यह अपने बिलाश्पूर के पास में है यहां पे लिखा भी है आपको पास से दिखाते हैं थोड़ा सा धुम्दा दिख रहे हैं तो दोस्तों यह हैपी स्टिक है स्टिक करके लिखा हुआ है और आप यहां आके घुम सकते हो देख सकते हो और यह लिखा हुआ है कि हमार बिलासपूर तो बहुत सुन्दर स्मार्ट सिटी है हमारा बिलासपूर यहाँ आके हपी स्ट्रीट में आप भी गुम सकते हो देख सकते हो बहुत कुछ है तो जैसे जैसे मेरे को जो अपने दिमाग से बना वह वैसे टाइप का ब्लॉग बना रहूं दोस्तो और तुरूटी को ध्यान मत देना ठीक है तो दोस्तो यहां आओगे आप लोग तो यहां पर देख सकोगे यहां निशुलक पार्किंग लगी हुई है यहां पर कोई प्रकार का पैसर अशर तो लेते नहीं है तो यह पार्किंग भी बना हुआ है देख सक यह निशूल का पार्किंग है आपको पैसा देना नहीं पड़ेगा निशूल का पार्किंग है तो दोस्तों यहां आके आप निशूल का गाड़ी भी रख सकते हो और निशूल का यहां घूम सकते हो और बहुत अच्छा है फैमिली के साथ भी आ सकते हो तो अब यह बन रहा है पुरा तयार नहीं हुआ है यहाँ पे घाश लगना भी बांकी है तो यह निसूल के ज़शट रपτα जो फुल है वही रास्ते के पास में निसूल का पार्किंग का सुधा है और ज़शट रप्टः पुल के पास में है आप देख सकते हो यह रप्टपुल है यहां यह रप्टपुल के पास सीज़ेस्ट यह बना हुआ है हैप्टी स्ट्रीट करके तो आप यहां आके घुम सकते हो साम का समय अच्छा रहता है यहां क्राउड भी रहता है बहुत अच्छा भीड रहता है और बहुत लोग तो सेल जय जोहार जय सक्थीज गरी